सोलन की अस्ताल में ECG के लिए महलाओं को शर्मसार होना पड़ रहा है चार दिवाई की बिजाए परदे की आड में करवाये जा रहे ECG से महलाओं को काफी दिखतें पेश आ रही है जानकारी के उनसार सोलन अफसाल में बिद्धों के पंजिगन करवाने के चोटे से कक्ष में ECG करवाई जा रही है कक्ष में बनी खिडकी में बिद्ध अपना पंजिगन करवाने आते रहते हैं और इसी बज़े से वहां कभी-कभी परदा भी नहीं किया जा सकता है और महलाओं को कई वार सरमशार होना पढ़ रहा है कक्ष में बिद्धों की परची काट रही अक्षम महला करमचारी उमा ने रोज प्रक्ट करते हुए कहा कि महलाएं अक्सर उन्हें शिकाइद करती हैं ऐसे में उन्हें अपना काम करने में भी काफी दिखते हैं पेश आती हैं बार आपने भार को जाना तो इस तरह से केसे होगा में कब परची बनाऊंगी कब और परची पर स्टेंप लगाऊंगी और कब रिजिस्टर पर एंट्री करूंगी अगर साम तक 50 या 100 ECG हुई तो मैं कितनी बार भार अंदर एक में हैंडिकप लड़की हूँ मैं कितनी बार भार अंदर आऊंगी और जाऊंगी वहीं MS महेश गुपता ने मामले पर लिता पोती करते हुए कहा कि ECG कक्ष में जनाऊषदी के अंदर बनाया जा रहा है जिसके चलते ECG को दूसरे कक्ष में स्थांदर नितित कर दिया जा रहा है और अगर कक्ष में पर्दे नहीं है तो बहाँ जल्द पर्दे लगा दी जाएंगे यह नहीं लगा है तो पर्दे लगा दिया जाएगा दर्वजे पर लगा देंगे